स्टार्टअप को आपको लगता है आ, के लिए एक बूस्ट रह सकता है क्योंकि जो टैक्स माफ़ी की जो डेट थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया है, क्योंकि गवर्नमेंट का हमेशा ऐसा एक फोकस रहा है स्टार्टअप इंडिया को बढ़ावा देने का, जो नए उद्यमी है, छोटे जो नए कारोबारी है, उनके लिए एक अच्छा एक रियायत देना उनके लिए एक बहुत बड़ी बात है। मोहित,
देखिए, रियायत तो जो है वो 31 मार्च 2024 तक ही बढ़ाई गई है, तो उस समय अवधि में इतना बड़ा आ, वो नहीं दिया गया है। आ, क्या बोलते हैं,
आई थिंक जो uh, सीमा है uh, बढ़ा वो इकतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस तक जो, हाँ, क्योंकि हम 24 में ऑलरेडी हैं।
हाँ माफ कीजिए, सॉरी, हाँ इकतीस मार्च 2000 हाँ हाँ राइट सॉरी, हाँ जी बिल्कुल, तो एक साल की उन्हें और रियायत दी गई है, तो उससे थोड़ा फर्क पड़ेगा, बट ये बहुत कोई बड़ी एक्सटेंशन नहीं है।
I know हम I know अभी हम 23 में ही थोड़ा बहुत घूम रहे हैं क्योंकि डेट का चेंजेस।
बट मुझे लगता है जिस चीज़ से ज़्यादा फर्क पड़ेगा वो है कि उन्होंने एक लाख करोड़ का बहुत ही कम इंटरेस्ट में या ज़ीरो इंटरेस्ट में एक लोन मुहैया कराया है रिसर्च एंड इनोवेशन के सेक्टर के लिए। तो जो आपके नए स्टार्टअप्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इनोवेशन में जुड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा रिसर्च में जुड़े हुए हैं, वहाँ पर आपको इन उससे जुड़ी हुई जो कंपनीज हैं जो कि बहुत ही कटिंग एज टेक्नोलॉजी में डील कर रही है, वहाँ पर अगर ये लोन उन तक पहुँच पाएगा किसी हद तक तो उन्हें बहुत सहारा मिलेगा। मुझे लगता है वो कदम जो है वो बहुत ही सराहनीय है।